सूबे की हेमंत सरकार आगामी 10 और 11 फरवरी को सभी विभागों के साथ समीक्षा बैठक करेगी और इसमें पिछली सरकार के दौरान हुए विभागों के काम की समीक्षा होगी। इसे लेकर सभी विभागों से उनकी वर्तमान स्थिति की रिपोर्ट 9 फरवरी तक मांगी गई है। मुख्यमंत्री विभाग की योजनाओं से लेकर लंबित मामले, पाँच वर्षों में किए गए काम, आय व्यय और योजना की भौतिक स्थिति से लेकर तमाम स्थितियों की समीक्षा करेंगे और इसके अलावा बोर्ड निगम की भी समीक्षा होगी। मुख्यमंत्री के ओएसडी ने मुख्य सचिव को पत्र भेजा है, जिसमें सभी विभागीय प्रमुखों को निर्धारित समय पर उपस्थित रहने का निर्देश दिया गया है। सीधा रुख करेंगे सहयोगी अविनाश, इस खबर पर और ज्यादा जानकारी देंगे। अविनाश, हेमंत सरकार अब पूरे तरीके से एक्शन मोड में नजर आ रही है। 9 फरवरी तक विभागों के तमाम रिपोर्ट्स मांगी गई है और 10 और 11 फरवरी को इसे लेकर समीक्षा बैठक भी बुलाई गई है।
जरूर राजदा, आपने सही कहा और पूरी तरह से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपने एक्टिव मोड में हैं, पूरी सरकार एक्टिव मोड में है और जो बजट से पहले की तैयारी होनी चाहिए या यूँ कहें कि जो वित्तीय वर्ष का समापन होने वाला है उससे पहले की भी एक जो तैयारी होनी चाहिए वो तैयारी अलग अलग विभागों में अब देखने लग, देखने को मिल रही है।
जी।
दस और ग्यारह दो दिन ऐसे, दस और ग्यारह फरवरी को दो दिन ऐसे तय किए गए हैं जब वो अलग अलग विभागों की समीक्षा की जाएगी। आज वैसे तो शनिवार का दिन है, छुट्टी का दिन है, लेकिन बावजूद इसके प्रोजेक्ट भवन में अलग अलग अगर हम विभागों की बात करें, उन विभागों में अगर काम लंबित रह गए हैं, अगर समीक्षा को लेकर किसी तरह की कोई और तैयारी लंबित रह गई है तो उसे निपटाने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त वैसे कर्मचारी की बात करें, अधिकारी की बात करें, वो इस प्रोजेक्ट भवन में मौजूद हैं और जो तैयारियों को लेकर जो उनकी अपनी एक टास्क को पूरा करने का जो एक उन्हें समय अवधि दी गई है, उस समय अवधि के अंदर उनकी एक कोशिश हो रही है कि उसे कैसे पूरा किया जा सके। इसके इसका एक बहुत बड़ा महत्व भी होने जा रहा है, क्योंकि आने वाले समय में जिस लगातार योजनाओं को लेकर जो हेमंत सोरेन कहते रहे हैं, या यूं कहें कि पिछले पांच सालों में रघुवर दास सरकार ने क्या कुछ काम किए, उनकी तरफ से जो घोषणाएं की गई, उनके तरफ से जो दावे किए गए हैं, उनकी जमीनी हकीकत भी क्या है, इस बात को इसी समीक्षा से जाना जा सकता है। इसलिए समीक्षा की तैयारी चल रही है। दो दिनों तक समीक्षा की जाएगी। अलग अलग अगर विभागों की बात करें, शिक्षा से लेकर परिवहन तक की बात करें, महिला बाल विकास से लेकर वित्तीय वित्त विभाग तक की अगर हम बात करें, सभी विभागों में समीक्षा की जाएगी कि वास्तविक स्थिति क्या है, ताकि आने वाले समय में उसे जो अलग अलग योजनाएं हैं उसे आप कैसे गति प्रदान कर सकते हैं, अलग अलग योजनाओं में इस वक्त क्या कुछ अपडेट हैं उसे आप दूर कर सकते हैं, अगर कहीं कोई कमी रह गई है तो उस कमी को कैसे दूर करना है इस पर आप फोकस कर सकते हैं। तो ये एक हेमंत सोरेन सरकार की तरफ से ये कोशिश हो रही है कि कैसे जो राज्य में उनको जिम्मेवारी मिली है, जो एक बड़ा मैंडेट मिला है, उसके बाद लोगों तक, खासकर अगर हम योजनाओं के लाभुकों तक की अगर हम बात करें तो कैसे लाभ पहुंचाया जा सके, इस पर सबसे ज्यादा फोकस किया जा रहा है।
जी।
और इसी के तहत आज शनिवार का दिन होने के बावजूद भी इस प्रोजेक्ट भवन में बहुत सारे, मैंने पहले भी कहा, लगातार हम अपने दर्शकों को विजुअल भी दिखा रहे हैं कि लोग कैसे मौजूद हैं, अपना काम कर रहे हैं, जो बचे हुए काम हैं उसे पूरा कर रहे हैं। समीक्षा बैठक में जाने से पहले जो विभाग की तैयारी होनी चाहिए उसकी तैयारी यहाँ दिख रही है।
जी।
और ये कोशिश भी होगी कि जब अलग-अलग समीक्षा में जब की जाएगी विभागों की, तब अद्यतन जो जानकारी हो, जो पूरी जानकारी की अगर हम बात करें, वो दिया जा सके।
तो जिस तरीके से तैयारी चल रही है, आ, कल की अगर बात करें अविनाश, कल रविवार है, छुट्टी का दिन होता है, तो क्या ये यही चहल पहल कल भी वहां देखने को मिलेगी? क्योंकि रिपोर्ट सौंपने की बात कही गई है।
देखिए, मुख्य सचिव की तरफ से जरूर शनिवार को लेकर तो ये आदेश जरूर दिया गया था कि जहां भी काम अभी तक पूरे नहीं हुए, या यूं कहें कि अलग-अलग विभागों में शनिवार के दिन भी कामकाज होंगे। रविवार को लेकर अगर हम कहें तो इस तरह के कोई आदेश मुझे मेरी जानकारी में नहीं है, लेकिन चूंकि विभागों में अगर इस तरह की समीक्षा होनी है तब बड़े अधिकारियों की अगर हम बात करें तो चाहे वो रविवार का दिन हो या सोमवार का दिन हो, उनके लिए बहुत ज्यादा अगर हम कहें तो महत्व नहीं रखता है। उनकी ये कोशिश होती है, खासकर अगर हम फरवरी और मार्च के महीने की अगर हम बात करें, किसी भी साल में अगर आप जाएं तो फरवरी और मार्च के महीने में ये देखा जाता है कि अंतिम अंतिम समय तक दिन कोई बहुत महत्व नहीं रखता है, छुट्टी के दिन भी कामकाज करते हैं। वैसे अधिकारी भी कामकाज में देखने को मिलता है कि वो अपने कामों को कैसे समय अवधि के अंदर पूरा कर सके, तो ये कोशिश होती है।
जी।
दो दो चीजें और भी हैं इसमें मैं जोड़ना चाहूंगा राजदा।
जी।
अगर आप देखें, सरकार ने कहा है कि पिछले सरकार को लेकर श्वेत पत्र जारी किए जाएंगे।
हम्म।
जो समीक्षा बैठक होगी, समीक्षा बैठक से चाहे वो केंद्र की योजना की बात करें, राज्य सरकार की योजना की बात करें, वैसी योजना जिसको लेकर जो वर्तमान हेमंत सोरेन सरकार है वो बहुत ज्यादा दिलचस्पी नहीं दिखा रही है, या वैसी योजना जिसको लेकर फीडबैक आम जनता के बीच में बहुत बेहतर नहीं है, लाभुकों की संख्या बहुत ज्यादा बेहतर नहीं है, वैसी योजनाओं को अगर बंद करते हुए नई योजनाओं की शुरुआत भी अगर करनी है, या फिर वैसी योजनाओं का अब तक के क्या रिकॉर्ड रहे हैं, तो इसी जानकारी से भी जिस श्वेत पत्र के बारे में जो बातें हो रही हैं, सरकार जो कह रही है, वो यहाँ से उसे पूरा करने में सफलता मिलेगी, एक सहयोग मिलेगा।
जी। जी।
और वो आपको पिछले दो अगले दो दिनों में जो 10 और 11 तारीख को जो बैठक होनी है, उसमें ये सारी चीजें विभागवार मुख्यमंत्री के समक्ष होगी, नई जो हेमंत सोरेन सरकार है उनके समक्ष होगी कि किस विभाग में कितना एफर्ट और लगाने की जरूरत है।
जी। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अविनाश आपका तमाम जानकारियों के लिए। तो पिछले सरकार के पांच साल के कामकाज की समीक्षा की जाएगी। ये समीक्षा 10 और 11 फरवरी को होनी है। इसे लेकर सभी पदाधिकारियों को तैयारियों का निर्देश दे दिया गया है।